तो जय हिंद। तो जैसा कि हम जानते हैं कि आज हमारा संडे यानी कि रविवार, तो आज हमने RWA का मॉक टेस्ट लगाया है। तो उसमें 20 क्वेश्चन मैथ के भी आते हैं, तो उसी 20 क्वेश्चन का सोल्यूशन हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ कि अगर आपका मैथ सच में कमज़ोर है और आप अपने मैथ को अच्छा करना चाहते हो तो एनालिसिस करके भी आप अपने मैथ को बेहतर कर सकते हो। जैसे जो 20 क्वेश्चन है उसमें से जो भी क्वेश्चन आपको ना आता हो या जो क्वेश्चन आपका गलत हो गया हो, आप क्या करना, अपनी कॉपी बनाई होगी एक, तो उस पर उस क्वेश्चन को लिख लेना और उसके सोल्यूशन को अच्छे से लिख लेना, ठीक है। ऐसे करके भी आप अपने मैथ को अच्छा कर सकते हैं डे बाय डे, ठीक है। तो एनालिसिस बहुत अच्छा तरीका है अपने मैथ को सही करने का। और एक चीज़ कि यहाँ पे जो भी मैं सोल्यूशन कराऊंगा वो मैं अपने तरीके से कराऊंगा। ऐसा नहीं है कि मैं मैं कभी भी सोल्यूशन नहीं देखता, जैसे मैं लगाता हूँ वैसे आप लोगों को बता देता हूँ। कुछ कुछ क्वेश्चन बड़े हो जाते हैं, कुछ शॉर्ट ट्रिक में बता देता हूँ, लेकिन जैसे मैं खुद लगाता हूँ वैसे ही बताता हूँ और कोई तरीका मैं नहीं अपनाता, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न दे रखा है कि ए और बी की आय का अनुपात तीन अनुपात चार है। ए और बी की आय का अनुपात तीन अनुपात चार है और उनके व्यय का अनुपात नौ अनुपात पाँच है। तो दो व्यक्ति हैं, एक तो ए है एक तो बी है। इनके जो आय का अनुपात है, आय का अनुपात तीन अनुपात चार है, ठीक। आय का अनुपात तीन अनुपात चार है। प्रश्न में कह रहा है कि उनके व्यय का अनुपात, व्यय का अनुपात नौ अनुपात पाँच है, ठीक है। व्यय का अनुपात नौ अनुपात पाँच है। आगे कह रहा है कि ए की आय, ए की आय, ए की आय बी के व्यय के, बी के व्यय, बी के व्यय की तीन गुना है, बी के व्यय का तीन गुना है, ठीक है। तो ए की आय बी के व्यय का तीन गुना है, तो बी का व्यय यहाँ पे देख रहे हैं कितना है, पाँच है। बी का व्यय कितना है, एक चीज़ यहाँ पे मैं दूसरा पेन भी यूज कर लेता हूँ। तो बी का व्यय, व्यय यहाँ पे कितना है, पाँच है, बी का व्यय पाँच है, ठीक है। तो कह रहा है ए की जो आय है, यानी ए की आय तीन है, तो वो बी के व्यय का पाँच गुना है, बी के व्यय का पाँच गुना है, तो ये तीन नहीं होगा, सॉरी तीन गुना, तो इससे तीन गुना होना चाहिए। कितना होना चाहिए, अगर ये पाँच है तो ये कितना होना चाहिए, पंद्रह होना चाहिए, तभी तो ये तीन गुना होगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पाँच से गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह। अब हमने यहाँ पे पाँच से गुणा किया तो यहाँ पे पाँच से गुणा कर देंगे, पाँच से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा बीस। तो अब हमारा प्रश्न सॉल्व हो गया। तो प्रश्न के हिसाब से ए की आय आ गई पंद्रह, बी की आ गई बीस, ठीक है। अब हम यहाँ से इनका बचत निकाल लेंगे, इनका बचत निकाल लेंगे, बचत। तो आप लोगों को पता होगा जो आय होता है, जो आय होता है, आय बराबर होता है व्यय प्लस बचत, व्यय प्लस बचत। जैसे मेरे पास सौ रुपये है तो मैंने पचास रुपये खर्च कर दिए तो कितना बचा, पचास रुपये बचा। तो वही यहाँ पे है, आय बराबर होता है व्यय प्लस बचत। तो आय हमारा पंद्रह रुपये है और हम व्यय कितना कर रहे हैं, नौ रुपये, तो बचत हमारा क्या हो जाएगा, इसमें से घटा देंगे छः रुपये, यानी हम छः रुपये बचा रहे हैं। सेम चीज़ बी में हम आते हैं तो बी जो है उसकी आय है बीस रुपये और वो पाँच रुपये खर्च कर रहा है, तो कितना बचा रहा है, पंद्रह बचा रहा है, ठीक है।
तो आगे हमारा छः अनुपात पाँच, इसको काट देंगे दो तीन छः, और सॉरी तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तीन पाँच पंद्रह, तो ये आ गया दो अनुपात पंद्रह। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी सही है, दो अनुपात पाँच, ठीक है। तो आई होप कि आपको मैं समझा पा रहा हूँ। तो आगे चलते हैं, हमारा अगला प्रश्न है। तो हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, कह रहा कि स्थिर जल में किसी मोटर की चाल 20 किलोमीटर प्रति घंटा है, यह धारा की दिशा में 150 किलोमीटर की दूरी तय करती है और फिर शुरुआती बिंदु पर वापस आ जाती है। यदि राउंड ट्रिप में 16 घंटे का समय लगता है तो जो मोटर बोट है उसकी चाल कितनी है, 20 किलोमीटर, ठीक है। मोटर बोट की चाल, मोटर की चाल कितनी है, 20 किलोमीटर। मान लेते हैं हम धारा की चाल, धारा की चाल वाई मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं, ठीक है, धारा की चाल एक्स मान लेते हैं। तो कह रहा है 150 किलोमीटर, 150 किलोमीटर, सॉरी, कह रहा है कि 150 किलोमीटर धारा की दिशा में, धारा की दिशा में यानी जैसे ऐसे धारा बह रही है तो मोटर बोट भी इधर ही जा रही है, दोनों एक ही तरफ जा रही हैं। तो जब दोनों एक ही तरफ जाती हैं तो इनकी चाल जुड़ जाती है, तो 20 प्लस एक्स, 20 प्लस एक्स। फिर आए कला कि वापस, वापस जब आएगी तो 150 किलोमीटर की दूरी ही वापस आएगी। करा कि वापस, तो जब वापस आएगी तो धारा तो ऐसे बह रही है, वापस आने पे मोटर बोट को इधर चलना होगा, तो ये विपरीत हो जाएंगी, तो इनकी चाल घट जाएगी, 20 माइनस एक्स। करा कि इन दोनों को कितना समय लग रहा है, 16 घंटे लग रहा है, तो दोनों को मिला के 16 घंटे का समय लग रहा है, 16 घंटे का समय लग रहा है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आज आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं, जैसे ऑप्शन नंबर ए में हमारा पाँच है तो पाँच ही हमारा सही है। तो अगर मैं इसकी जगह पाँच रख दूँ, अगर मैं एक्स की जगह पाँच रख दूँ, मान लेता हूँ ऑप्शन नंबर ए मान लेता हूँ, मैंने ऑप्शन नंबर ए लेकर ट्राई किया और इसकी जगह पाँच रख दूँ, तो यहाँ पे रखूँगा तो बीस और पाँच पच्चीस हो जाएगा और पच्चीस छः के डेढ़ सौ। और यहाँ पे अगर रखूँगा तो बीस में से पाँच घटाऊँ तो पंद्रह, पंद्रह जाएगा दस बार, तो ये जोड़ूंगा तो आ जाएगा सोलह घंटे। तो हमारा ये सेटिस्फाइज कर रहा है, ये संतुष्ट कर दे रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम इसे बाय तरीके से करें, जैसे पूरा अगर हम इसे सॉल्व करना हो तो क्या करेंगे, तो गुणा कर दीजिए, डेढ़ सौ गुणे तीन सौ, पंद्रह तीन सौ, चल क्यों ना रहा, तीन सौ, तीन हज़ार हो जाएगा माइनस डेढ़ सौ एक्स प्लस तीन हज़ार प्लस डेढ़ सौ एक्स, डेढ़ सौ एक्स बराबर ये हो जाएगा चार सौ एक्स स्क्वायर, चार सौ एक्स स्क्वायर उधर जाएगा तो सोलह गुणे चार सौ एक्स, सॉरी चार सौ माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, ये बराबर में है। तो देख रहे हैं डेढ़ सौ से डेढ़ सौ कट गया, ये आ गया छः हज़ार, ये आ गया छः हज़ार बराबर इसका गुणा करेंगे चौंसठ सौ माइनस सोलह एक्स स्क्वायर, ठीक।
अब इसको इधर लेके जाएंगे, इसको इधर लेके आएंगे तो सोलह एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा चौंसठ सौ माइनस छः सौ मान सॉरी चौंसठ सौ माइनस छः हज़ार, तो ये आ जाएगा चार सौ। तो एक्स बराबर हो जाएगा चार सौ बटे सोलह। अब सोलह से इसको काटेंगे तो सोलह दूना बत्तीस, सोलह पाँच से अच्छी पाँच हो गया, तो एक्स बराबर आ जाएगा हमारा पाँच, क्योंकि ये पाँच का वर्ग है तो एक्स बराबर आ जाएगा पाँच, ठीक है। तो यही हमें आंसर में बताना था धारा की चाल। या तो अगर कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आप लोग ऑप्शन ट्राई करिएगा, बाकी फिर इस मेथड से जाइएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर है पाँच। तो आगे प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर तीन, आसान है। कह रहा है एक व्यक्ति ने प्रकाशक से एक पुस्तक की सौ प्रतियां खरीदता है और पच्चीस परसेंट की छूट प्राप्त करता है। उसने फुटकर विक्रेता से दस परसेंट की छूट पर पचास प्रतियां खरीदी, कुल मिलाकर उसे छूट प्राप्त हुई। तो कह रहा है कि एक व्यक्ति ने प्रकाशक से, कोई प्रकाशक है, कोई प्रकाशक, प्रकाशक से उसे सौ कापियाँ खरीदता है। तो मान लेते हैं कि एक कापी एक रुपये की है तो सौ कापियाँ कितने रुपए की हो जाएगी, सौ रुपये की हो जाएगी। कह रहा है कि जो सौ कापी खरीदता है पच्चीस परसेंट की छूट पे खरीदता है, तो जब पच्चीस परसेंट की छूट पे खरीदेगा खरीदेगा तो उसे पचहत्तर रुपये का मिलेगा। अगर हम सौ रुपये पे पच्चीस परसेंट का छूट देंगे तो पचहत्तर रुपये में तो बेचे मिलेगा ना। कह रहा कि वो प्रकाशक से सौ कापियाँ खरीदता है, हमने मान लिया कि एक कापी एक रुपये, तो सौ कापियाँ सौ रुपये की, पच्चीस परसेंट की छूट पे खरीदता है तो पचहत्तर रुपये में खरीदता है। कह रहा कि वो दुकानदार से, किसी दुकान से, मान लेते किसी दुकान से पचास कापियाँ खरीदता है, अगर वही कापी पचास कापियाँ खरीदता है तो एक कापी एक रुपये की थी तो पचास कापियाँ पचास रुपये के। कह रहा है कि अगर यहाँ पे दस परसेंट की छूट मिलता है तो यहाँ पे दस परसेंट की छूट मिल रहा है, दुकानदार उसे दस परसेंट की छूट देता है, तो पचास का दस परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा पाँच, तो दस परसेंट का छूट यानी पैंतालीस रुपये में खरीदता है। तो कह रहा है, सुनिए क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है कोई व्यक्ति है जो प्रकाशक से खरीदता है सौ कापियाँ पच्चीस परसेंट के छूट पे, तो वो पचहत्तर रुपये में मिल जाता है उसको। कह रहा है दुकान से खरीदता है पचास कापियाँ दस परसेंट की छूट पे, तो वो पैंतालीस रुपये का मिलता है। तो टोटल वो कितने पैसे खर्च करता है, पाँच पाँच दस के जीरो, सात चार ग्यारह एक बारह, एक सौ बीस रुपये। लेकिन टोटल कितना रुपया खर्च हो रहा था उसका, सौ प्लस पचास डेढ़ सौ। टोटल कापी कितने पैसे की थी, डेढ़ सौ की, लेकिन उसने खर्च कितना किया, एक सौ बीस। तो वही पूछा है कितना छूट, तो यहाँ पे तीस रुपये की छूट, तो डेढ़ सौ पे तीस परसेंट की छूट मिल गई उसे, गुणे सौ, जीरो से जीरो कट गया, पंद्रह दूना तीस, दस दूना बीस, बीस परसेंट आ गया इसका आंसर। इसका सही आंसर है बीस परसेंट, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है। प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, कह रहा कि एक रेलगाड़ी जो कि साठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही है, एक निश्चित दूरी को तय करने में पचास घंटे का समय लेती है। यदि वह दूरी बारह घंटे में तय करे तो एकदम आसान है, सबको पता होना चाहिए। सबसे पहले चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, ये तो सबको पता होगा भाई।
चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। तो चाल हमारा दे रखा है साठ किलोमीटर प्रति घंटा और वो चल रहा है पंद्रह घंटे, तो दूरी हमारा यहाँ से निकल जाएगा, दूरी निकल जाएगा। तो चाल गुणे समय करेंगे तो दूरी निकल जाएगा पंद्रह छक्का नब्बे, नौ सौ, दूरी आ गई नौ सौ। कह रहा है ये जो नौ सौ की दूरी है अगर इसे हम बारह घंटे में तय करें तो दूरी बटे समय करेंगे तो चाल आ जाएगा। अगर हम इसे बारह घंटे में तय करें तो कितना चाल कितना होगा, तो दे देंगे तो बारह सात चौरासी, बारह पाँच साठ, पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। आंसर आ गया पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये हमारा सही आंसर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारा प्रश्न है जो कि लस और मसा का है और इस टाइप का क्वेश्चन मैंने करा रखा है, ठीक है। लस और मसा का कह रहा है कि जीरो दशमलव एक दो छः, जीरो दशमलव तीन छः, जीरो दशमलव नौ छः, इसका लसा बताना हमें, एलसीएम बताना है। तो सबसे पहले इसको फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा तीन एक हज़ार, यहाँ पे दो दो जीरो है तो नीचे आ जाएगा दो जीरो सौ, यहाँ पे भी दो जीरो है तो नीचे आ जाएगा सौ। अब फ्रैक्शन में चेंज कर लिया तो मैंने कहा था कि अगर हमें एलसीएम निकालना है, एलसीएम निकालना है तो ऊपर वाले का जो पूछा वही निकालेंगे, यानी एक सौ छब्बीस, छत्तीस और छियानवे का एलसीएम निकालना होगा। एलसीएम अगर निकालना है हमें तो एक सौ छब्बीस, छत्तीस, छियानवे का हमें क्या निकालना होगा, एलसीएम। और नीचे जो दे रखा है एक हज़ार सौ और सौ, इसका हमें एच सी एफ निकालना होगा, इसका एच सी एफ निकालना होगा, ठीक है। तो एक सौ छब्बीस, छत्तीस, छियानवे का अगर हमें निकालना हो क्या एलसीएम, तो कैसे निकालेंगे? तो अगर इसका मैं एकदम शॉर्ट तरीका बता, मतलब बेसिक तरीका बताऊं तो ऐसे होता है, दो छक्का बारह, दो तीन छः अट्ठारह, दो दो चौको आठ, दो आठ सोलह, फिर दो से भाग जाएगा तिरसठ, दो नौ अट्ठारह चौबीस, फिर चार से भाग देते हैं चार छः चौबीस, नौ तिरसठ, फिर दो से भाग देते हैं दो तीन छः नौ तिरसठ, फिर नौ से भाग देते हैं नौ सात तिरसठ, नौ कम नौ तीन, फिर सात, ठीक है। ऐसे होता है एकदम बेसिक तरीका, ठीक है। तो दो दूना चार, चार दून सॉरी दो दूना चार, चार चौके सोलह, सोलह बत्तीस, बत्तीस सात सात दूना चौदह, सात त्रिक इक्कीस, बाईस, दो सौ चौवालीस, दो सौ चौवालीस नौ, नौ चौके छत्तीस के छः, नौ दूना अट्ठारह, तीन इक्कीस, नौ दूना अट्ठारह, दो बीस, आ गया हमारा बीस सोलह, यानी ऊपर हमारा एलसीएम आ गया बीस सोलह, ऊपर इनका एलसीएम आ गया बीस और सोलह। अब नीचे वालों का हमें क्या निकालना है, मस एच सी एफ निकालना है। तो हम देख रहे हैं एक हज़ार है, सौ है, सौ है, तो तीनों में ऐसा कौन सा कॉमन है, तो हम देख रहे हैं तीनों में सौ जो है हमारा कॉमन है, तो सौ हमारा एच सी एफ आ जाएगा। तो अब इस फ्रैक्शन को अगर हमें हटाना हो तो नीचे दो जीरो है तो दो अंक के बाद दशमलव लगा जाएगा, एक दो दशमलव एक छः, ये हमारा आ गया लस एल सी एम, ठीक है। तो यही इसका आंसर है, ठीक है। आगे चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे। प्रश्न नंबर छः है हमारा, जो कि काफ़ी आसान है, इसको मिटा मिटा देता हूँ यहाँ पे।
प्रश्न नंबर छः हमारा काफ़ी आसान है। करा कि तीन सौ बयालीस गुणे सात सौ तिरालीस प्लस एक सौ पचहत्तर का इकाई का अंक हमें बताना है, इकाई का अंक हमें बताना है, ठीक है। तो ये पूरा हमें गुणा नहीं करना है, बस इकाई के अंक से मतलब है। तो क्या करेंगे, तीन दूना छः, छः प्लस इसके इकाई का अंक पाँच है, पाँच छः पाँच ग्यारह के एक, इकाई का अंक आ गया एक, ठीक है, आंसर आ गया एक। तो हमें केवल इकाई के अंक से मतलब है, तो इकाई का अंक दो, इकाई का अंक तीन, गुणे तीन दूना छः और इसका इकाई का अंक पाँच, छः पाँच ग्यारह, तो ग्यारह में इकाई का अंक है एक, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। आगे प्रश्न है लाभ हानि का है और बेहद आसान है। प्रश्न नंबर छः सात है हमारा, कह रहा कि एक विक्रेता एक वस्तु को उसके क्रय मूल्य से सोलह परसेंट कम मूल्य पर बेचता है, ठीक। यदि वह इस वस्तु को एक सौ बानवे दशमलव दो रुपये अधिक में बेचता है तो उसे पंद्रह परसेंट का लाभ होता है। तो वस्तु का क्रय मूल्य कह रहा कि एक विक्रेता एक वस्तु के क्रय मूल्य से सोलह परसेंट कम मूल्य पर बेचता है। तो मान लेते हैं कि वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, सौ रुपये है। जो क्रय मूल्य है वो सौ सौ रुपये है, मान लिया हमने। कह रहा है कि विक्रेता वस्तु के क्रय मूल्य से सोलह परसेंट कम मूल्य पर बेचता है, तो इससे सोलह परसेंट कम मूल्य, सोलह परसेंट कम मूल्य, ठीक है। तो सौ का सोलह परसेंट सोलह ही होता है, तो चौरासी रुपये में बेचता है, तो सोलह रुपये, सॉरी, कह रहा है कि सोलह परसेंट कम चौरासी रुपये में बेचता है। आगे कह रहा है कि वह यदि वह इसे इस वस्तु को एक सौ बानवे दशमलव दो रुपये अधिक में बेचता तो उसे पंद्रह परसेंट का लाभ होता है। तो सौ पे पंद्रह परसेंट का लाभ का मतलब क्या होगा, एक सौ पंद्रह। अगर सौ पे हमें पंद्रह परसेंट का लाभ निकालना हो, लाभ कमाना हो, तो हम चीज़ को एक सौ पंद्रह रुपये में बेचेंगे। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे कितने का लाभ हो रहा है, चौरासी और एक सौ पंद्रह में कितने का लाभ हो रहा है, तो यहाँ पे घटा देंगे एक, यहाँ पे इकतीस, इकतीस का लाभ हो रहा है। लेकिन प्रश्न में कह रहा है कि एक सौ बावन, सॉरी, एक सौ बावन दशमलव दो रुपये, तो इकतीस का मान दे रखा है एक सौ बावन दशमलव दो रुपये, तो ये इससे कितना गुना जाते हैं, तो छः कम छः, छः अट्ठारह, ये इससे बासठ दशमलव दो गुने ज़्यादा है, ठीक है, छः दशमलव दो गुना इससे ज़्यादा है, छः दशमलव दो गुना इससे ज़्यादा है, ठीक है। तो हमसे पूछा है कि वस्तु का क्रय मूल्य कितना होगा, तो वस्तु का क्रय मूल्य हमने कितना माना है सौ, तो ये भी सौ नहीं होगा, ये भी इससे छः दशमलव दो गुना ज़्यादा होगा, छः सौ बीस, ठीक है। तो आंसर आ गया हमारा छः सौ बीस, तो ये सही है, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर आठ कह रहा है कि साठ छात्राओं का औसत अड़तीस है, यदि पहले बाईस छात्रों का औसत छत्तीस है और पिछले बाईस छात्रों का औसत बत्तीस है, तो शेष छात्रों का औसत बताना है, ठीक है। कह रहा है कि जो साठ छात्र हैं, साठ छात्र, उनका औसत कितना है, अड़तीस है, तो टोटल निकाल लेते हैं, टोटल इनका नंबर कितना है, साठ गुणे अड़तीस करेंगे तो आठ छः अड़तालीस के आठ, आठ तिरी के चौबीस, छः तिरी अट्ठारह, चार बाईस, बाईस सौ अस्सी आ गया, ठीक है। कह रहा कि बाईस छात्रों का औसत छत्तीस है, तो बाईस छात्रों का औसत छत्तीस है तो इनकी संख्या निकाल लेते हैं। तो छत्तीस दूना छत्तीस गुणे बाईस, तो छत्तीस दूना बहत्तर, छत्तीस दूना बहत्तर, ये आ गया दो नौ सात सौ बानवे, ये आ गया सात सौ बानवे, ठीक है। आगे कह रहा है कि छत्तीस बत्तीस छात्रों का औसत बत्तीस है, तो बत्तीस गुणे बत्तीस हमको पता है कि एक हज़ार चौबीस होता है, ये तो वर्ग है जिसे याद होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम इन दोनों को टोटल जोड़ लेते हैं तो ये आ गया छः, नौ दो ग्यारह एक, सात एक आठ, ये आ गया अट्ठारह, ठीक है। हम देख रहे हैं इन दोनों को जोड़ने के बाद कितने व्यक्ति हो रहे हैं, दो दो चार और तीन दो पाँच, टोटल चौवन व्यक्ति हो रहे हैं। तो टोटल व्यक्ति कितने हैं, साठ, बच कितने रहे हैं, छः। तो कह रहा है कि जो शेष हैं यानी जो छः हैं उनका औसत हमें बताना है। तो हम पहले टोटल में से इसको घटा लेते हैं। टोटल में से चौवन लोगों का कितना है, तो टोटल है और बाईस अस्सी, टोटल लोगों का है बाईस अस्सी और चौवन लोगों का है अट्ठारह सोलह, अट्ठारह सोलह। तो ये आ गया चार, ये आ गया सात, सॉरी ये छः रहेगा, ये छः, ये चार, तो ये आ गया, ये बच, जो बचा है वो छः लोगों का है। तो इसका औसत निकालना है तो छः से भाग दे देंगे तो आ जाएगा हमारा छः सत्ते बयालीस, फिर चार बच गया छः सत्ते बयालीस, फिर बीस बच गया छत्तीस अट्ठारह, छत्तीस अट्ठारह, ठीक है। तो सतहत्तर दशमलव तीन तीन, ये हमारा आंसर हो गया सतहत्तर दशमलव तीन तीन, ठीक है। तो अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर नौ कह रहा है कि नौ दशमलव पाँच आसान है कि वार्षिक ब्याज दर पर चार वर्षों के लिए उधार ली गई राशि, उधार ली गई किसी निश्चित राशि पर साधारण ब्याज बारह दशमलव पाँच की वार्षिक ब्याज दर पर तीन वर्ष के लिए उधार ली गई समान राशि पर साधारण ब्याज दो सौ पच्चीस है। तो राशि हमारा सेम है, अगर हमें निकालना हो साधारण ब्याज, अगर हमें निकालना है और Simple interest हमें निकालना हो तो हम क्या करेंगे, मूलधन पी गुणे दर गुणे दर प्रतिशत गुणे समय, ठीक है। तो ये हमारा साधारण ब्याज का सूत्र होता है, ठीक है। तो कह रहा कि जो दर है हमारा कितना है, पहले साल में दर कितना है नौ दशमलव पाँच प्रतिशत गुणे कितने साल के लिए, चार साल के लिए, समान राशि है। और दूसरे में कह रहा है पहले पहले कह रहा है कि ये जो पी राशि पर, पी राशि पर नौ दशमलव चार, सॉरी नौ दशमलव पाँच दर से, नौ दशमलव पाँच दर से गुणे कितने साल के लिए, चार साल के लिए। फिर कह रहा है कि सेम राशि पर, सेम राशि पर यानी पी पर ही, पी पर ही बारह दशमलव पाँच समय हमारा तीन, बारह दशमलव पाँच समय हमारा तीन। तो यहाँ पे पी जो है हमारा सेम है, तो यहाँ से मैं पी हटा देता हूँ दोनों से क्योंकि ये हमारा सेम है। तो यहाँ से आ जाएगा पाँच चौको बीस, नौ चौको छत्तीस, अड़तीस परसेंट। तो यहाँ पे इसको साधारण ब्याज मिल जाएगा अड़तीस परसेंट। यहाँ पे इसको साधारण ब्याज मिल जाएगा तीन पाँच पंद्रह, तीन दूना छः एक सात तीन, सैंतीस दशमलव पाँच परसेंट। यहाँ पे साधारण ब्याज मिल गया सैंतीस दशमलव पाँच परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे प्रतिशत को हटा हटा देता हूँ क्योंकि दोनों में प्रतिशत सेम है। तो हम देख रहे हैं इसे सेम सेम राशि पर अड़तीस रुपये मिला और इसे सेम राशि पर सैंतीस दशमलव पाँच रुपये मिला, तो ये इससे कितना ज़्यादा है, तो इससे जीरो दशमलव पाँच ज़्यादा है, जीरो दशमलव पाँच ज़्यादा है। तो कह रहा है कि क्वेश्चन के हिसाब से कि उसे जीरो दशमलव पाँच ज़्यादा नहीं मिलता है, दो सौ पच्चीस रुपये ज़्यादा मिलता है, दो सौ पच्चीस रुपये ज़्यादा मिलता है। इस दशमलव पाँच की वैल्यू दो सौ पच्चीस दे रखी है, तो हम यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो इधर एक जीरो बढ़ जाएगा, काटेंगे पाँच से तो एक एक की वैल्यू आ जाएगी पाँच चौकी बीस, पाँच नौ पैंतालीस, ठीक है। तो एक यूनिट की वैल्यू आ गई चार सौ पैंतालीस, सॉरी एक यूनिट की वैल्यू आ गई चार सौ पैंतालीस। तो हमसे पूछा है उधार दी गई राशि, तो उधार दी गई राशि पी है जो कि सौ परसेंट होती है, तो सौ परसेंट की वैल्यू बताना है, तो चार पाँच जीरो डबल जीरो, बस आंसर आ गया हमारा पैंतालीस हज़ार। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा, मैं फिर से समझा देता हूँ। कह रहा है कि कोई राशि है जिस पर नौ दशमलव पाँच की वार्षिक दर से चार वर्ष के लिए, तो हमने निकाल लिया कि नौ दशमलव पाँच गुणे चार, चार साल का ब्याज आ जाएगा अड़तीस। फिर कह रहा है कि सेम राशि पर, सेम राशि का है बारह दशमलव पाँच की वार्षिक दर से तीन वर्ष के लिए, तो हमने ये निकाल लिया, आ गया सैंतीस रुपये, यहाँ आ गया अड़तीस, यहाँ पे सैंतीस, सेम राशि पे। तो फिर कह रहा है, तो हम देख रहे हैं यहाँ पे अड़तीस रुपये, यहाँ पे सैंतीस रुपये, तो इसे कितने रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं, या इसको दशमलव पाँच रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं, लेकिन प्रश्न में कह रहा है कि दशमलव पाँच ज़्यादा नहीं मिल रहे हैं, दो सौ पच्चीस रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं, दो सौ पच्चीस रुपये। तो दशमलव पाँच की वैल्यू दो सौ पच्चीस है, एक परसेंट की वैल्यू आ गई चार सौ पचास, सौ परसेंट की वैल्यू आ गई पैंतालीस हज़ार। तो यही हमारा आंसर हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, और ये वाला प्रश्न जो हमारा अगला है बेहद आसान है और लोगों को काफ़ी दिक्कत भी होती है ऐसे प्रश्नों में, तो इसका मैं एकदम सिंपल तरीका बताता हूँ मैं कैसे इसको सॉल्व किया था। कह रहा कि एक व्यक्ति ने फर्नीचर पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेचा, यदि वो दस परसेंट की हानि पर बेचता तो उसे पाँच सौ रुपये कम मिलते। कह रहा कि एक व्यक्ति ने फर्नीचर पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेचा, यदि वो दस परसेंट की हानि पर बेचता तो उसे पाँच सौ रुपये कम मिलते। फर्नीचर का क्रय मूल्य, तो मान लेते हैं जो हमारा क्रय मूल्य है सौ है, क्रम क्रय मूल्य मान लिया हमने सौ, क्रय मूल्य मान लिया हमने सौ। कह रहा कि व्यक्ति इसे पंद्रह परसेंट के लाभ पर, तो सौ पे पंद्रह परसेंट का लाभ एक सौ पंद्रह, सौ पे पंद्रह परसेंट का लाभ एक सौ पंद्रह, ठीक है। फिर कह रहा कि यदि वो दस परसेंट की हानि पर बेचता तो दस परसेंट की हानि, दस परसेंट की हानि यानी नब्बे, अगर दस परसेंट की हानि पे बेचेंगे तो नब्बे ही तो आएगा ना, नब्बे में बेचता तो उसे पाँच सौ रुपये कम मिलते। तो हम देख रहे हैं इसे कितना रुपया कम मिल रहा है, मतलब इससे इसे इसे कितना रुपया कम मिल रहा है, तो हम देख रहे हैं पाँच दो पच्चीस रुपये कम मिल रहा है। तो इसी पच्चीस की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है पाँच सौ, कह रहा है कि पच्चीस रुपये कम नहीं मिल रहा है, पाँच सौ रुपये कम मिल रहा है, तो एक की वैल्यू आ जाएगी पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, बीस रुपये। तो हमसे फर्नीचर का दाम पूछा है, तो फर्नीचर का क्रय मूल्य कितना है सौ, तो सौ की वैल्यू आ जाएगी, इधर भी सौ से गुणा कर देंगे, इधर भी सौ से गुणा कर देंगे, तो ये आ जाएगी दो हज़ार, ठीक है।
यानी जो हमारा क्रय मूल्य है वो हो गया दो हज़ार, ठीक है। तो ऐसे इसको मैंने सॉल्व किया था। तो आई होप कि आपको मैं समझा पा रहा हूँ, पता नहीं, बस मुझे यही डाउट रहता है कि जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ वो समझ में आ भी रहा है कि नहीं किसी को, बस कि मैं बके जा रहा हूँ। आगे प्रश्न है, और ये भी बेहद मस्त प्रश्न है जो कि लाभ हानि का है। प्रश्न नंबर ग्यारह है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो हमारा प्रश्न कह रहा है कि एक दुकानदार तीन सौ रुपये में दो वस्तुएं खरीदता है, सॉरी एक दुकानदार तीन सौ में दो पुस्तकें खरीदता है। वह पहली पुस्तक को बीस परसेंट के लाभ पर तथा दूसरी को दस परसेंट की हानि पर बेचता है। यदि पूरे लेन देन में न लाभ होता है न हानि होती है तो पहली पुस्तक का क्रय विक्रय मूल्य। बेहद आसान क्वेश्चन, मस्त, बताता हूँ आपको कैसे लगेगा। कह रहा कि एक दुकानदार तीन सौ रुपये में दो पुस्तकें खरीद खरीदता है। कह रहा कोई दुकानदार है तीन सौ रुपये में दो पुस्तकें खरीदता है, वह पहली पुस्तक को बीस परसेंट के लाभ पर, पहली को बीस परसेंट के लाभ पर, ठीक है, इसका तीर का मतलब है कि लाभ हो रहा है, और दूसरी पुस्तक को दस परसेंट के लाभ पर, सॉरी दस परसेंट की हानि पर, इसका मतलब कि हानि पर बेच रहा है, ठीक है। तो इसको मैं फ्रैक्शन में चेंज करूँगा तो बीस पाँच सौ ये आ जाएगा एक बटा पाँच, ठीक है। इसको मैं फ्रैक्शन में चेंज करूँगा तो एक बटा दस आ जाएगा। अब फ्रैक्शन में मैं बता दूँ कैसे चेंज होता है, जैसे बीस, अब परसेंटेज को सौ बटे कर देंगे तो ये आ जाएगा एक बटे पाँच, तो यही मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो आई होप कि आपको परसेंटेज में चेंज करना आता होगा फ्रैक्शन में। अब मैं यहाँ पे बताता हूँ आपको, कह रहा है कि पहली वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पे बेचता है, यानी अगर पहले वस्तु की दाम रही होगी पाँच रुपये तो उसे बेचता है एक की लाभ पे छः रुपये के, पाँच रुपये पे एक का लाभ होता है तो छः रुपये पे। कह रहा कि पहली, सॉरी, कह रहा है कि पहली वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पे बेचता है, तो बीस परसेंट को मैंने फ्रैक्शन में चेंज किया तो आ गया एक बटे पाँच, तो जो नीचे आता है वो ओरिजिनल प्राइस होता है। तो मैंने मान लिया कि मेरी जो मेरा मूल्य रहा होगा वो पाँच रुपये रहा होगा, तो पाँच रुपये पे एक रुपये की लाभ लेता है तो छः रुपये में बेचता है। कह रहा कि पहली वस्तु को बीस परसेंट की लाभ पे यानी पाँच की जगह छः रुपये में बेचता है। कह रहा कि दूसरी पर दूसरी को दस परसेंट की हानि पे, यानी वस्तु अगर हमारी दस रही होगी तो उस पर एक की हानि नौ रुपये में बेचता है। कह रहा कि दूसरी को दस परसेंट की हानि पे यानी दस की वस्तु नौ में बेचता है, ठीक, दस की वस्तु नौ में बेचता है। तो ठीक है, हम यहाँ से निकाल लेते हैं, तो ये आ गया दस पचे पच सॉरी नौ ये आ गया दस प्लस पाँच पंद्रह, ये आ गया नौ छः पंद्रह, ये आ गया नौ सौ पंद्रह। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे ना लाभ हो रहा है ना हानि हो रही है, तो ये तो हमारा बराबर आ गया। लेकिन जो हमारी प्राइस दे रखी है दोनों वस्तु की मूल्य, तो दोनों वस्तुओं का जो मूल्य है वो पंद्रह नहीं है, ये कित, कितना है, तीन सौ है, पंद्रह नहीं है तीन सौ है। दोनों वस्तुओं का मूल्य पंद्रह नहीं है तीन सौ है। इससे कितना गुना ज़्यादा, तो इससे बीस गुना ज़्यादा, तो इससे कितना गुना ज़्यादा, तो इससे बीस गुना ज़्यादा।
तो हमसे पूछा है कि पहली वस्तु का विक्रय मूल्य, तो पहली वस्तु का विक्रय मूल्य यहाँ पे ये तो सीपी है, ये एसपी है, तो पहली वस्तु का विक्रय मूल्य यहाँ पे छः नहीं होगा, ये बीस से बीस गुना ज़्यादा एक सौ बीस होगा, ये बीस से बीस गुना ज़्यादा एक सौ बीस होगा। अगर पहली वस्तु का क्रय मूल्य पूछा होता तो ये बीस गुना ज़्यादा ये सौ हो जाता, बीस पाँच सौ और ये एक सौ बीस हो जाता। अगर दूसरी वस्तु का क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य पूछता तो ये भी बीस गुना ज़्यादा दो सौ हो जाता और ये बीस गुना ज़्यादा एक सौ अस्सी हो जाता। और प्रश्न में कहा भी है कि न तो लाभ हो रहा है न तो हानि हो रही है, तो हम देख रहे हैं यहाँ पे इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये तीन सौ आ जाएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये तीन सौ आ जाएगा। तो यहाँ भी न लाभ हो रहा है ना हानि हो रहा है, तो हमारा सब, सब कुछ यहाँ पे सेट हो गया है। तो इसका आंसर एक सौ बीस हमारा होगा। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। कह रहा कि एक दुकानदार तीन सौ में दो वस्तुएं खरीदता है, वह पहली वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर, यानी बीस परसेंट के लाभ फ्रैक्शन में चेंज किया आ गया एक बटे पाँच, यानी पाँच परसेंट, पाँच रुपये पे एक रुपये का लाभ होता है, पाँच से छः, पाँच रुपये पे एक रुपये का लाभ होता है, यानी पाँच की वस्तु छः रुपये में बेचता है। फिर कह रहा है दूसरी को दस परसेंट की हानि पे, यानी दस की वस्तु नौ में बेचता है, एक की हानि नौ में बेचता है। तो मैंने इसको जोड़ा तो दस और पाँच आ गया पंद्रह, इसको जोड़ा नौ और छः आ गया पंद्रह। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे ना तो लाभ हो रहा है ना तो हानि, ये विक्रय मूल्य है ये क्रय मूल्य, ना तो लाभ हो रहा है ना तो हानि, ठीक। लेकिन जो क्रय मूल्य हमारा दे रखा है वो तीन सौ दे रखा है, ना कि पंद्रह है, तो इससे कितना गुना ज़्यादा, तो इससे बीस गुना ज़्यादा। तो हमसे पूछा है दूसरे का विक्रय मूल्य, तो दूसरे का विक्रय मूल्य छः नहीं होगा, ये भी बीस गुना ज़्यादा एक सौ बीस होगा, ठीक है। बस यही करना था इसमें। आई होप कि मैं आप लोगों को समझा पा रहा हूँ। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर बारह है, देख लेते हैं जल्दी से। कह रहा किसी पहिए का व्यास एक दशमलव तीन तीन मीटर है, तीन सौ अस्सी चक्करों में यह पहिया कितनी दूरी तय करेगा। एक पहिया है, मान लेते हैं ये पहिया है, इसका व्यास दे रखा है। व्यास मतलब क्या होता है, टू आर, यानी त्रिज्या का दो गुना, यानी ये पूरा व्यास यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी पूरा व्यास दे रखा है। टू आर की वैल्यू दे रखी है एक दशमलव तीन तीन मीटर, एक दशमलव तीन तीन मीटर, ठीक है। तो आर जो व्यास होता है वो त्रिज्या का दो गुना होता है, तो ये तो केवल यहाँ से यहाँ तक त्रिज्या हो जाएगी और यहाँ से यहाँ टोटल, ये टोटल व्यास हो जाएगा। तो टू आर की वैल्यू तीन, एक दशमलव तीन तीन दे रखा है। तो अगर मैं आपसे एक चीज़ पूछूं कि अगर मैं पूछूं कि आपका एक साइकिल का चक्का एक बार जब घूमता है तो कितनी दूरी तय करता है, मतलब ये जो साइकिल का चक्का है जो एक बार घूमता है पहिया तो कितनी दूरी तय करता है, तो ये जो इसका पूरा परिमाप होगा, ये जो इसका पूरा प, ये जो इसका पूरी परिधि होगी वही इसका एक राउंड होगा, पूरी परिधि होगी वही इसका एक राउंड होगा। तो हम इसका परिधि निकालेंगे तो परिधि का सूत्र होता है two pi R, two pi R, तो टू पाई आर, तो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात गुणे टू आर की वैल्यू एक दशमलव तीन तीन, एक दशमलव तीन तीन, ठीक है।
ये आ गया टू पाई आर, हमारा परिधि आ गया बाईस गुणे बाईस बटे सात गुणे एक दशमलव तीन तीन। अब पूछा है तो ये जानते हैं किसकी वैल्यू आई है, ये परिधि यानी एक चक्कर की वैल्यू, एक चक्कर की वैल्यू आ गई हमारी बाईस बटे सात गुणे एक दशमलव तीन तीन। ये एक चक्कर की दूरी है, यानी कोई भी पहिया एक चक्कर में इतनी दूरी तय करेगा ये पहिया। अब कह रहा है कि 380 चक्करों में यह कितनी दूरी तय करेगा, तो एक चक्कर में तो इतनी, तो 380 का पूछा है तो इसी में गुणा कर देंगे बाईस बटे सात गुणे एक दशमलव तीन तीन गुणे तीन सौ अस्सी, बस। अब इसको, इसका सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, तो हम सॉल्व कर लेते हैं। तो जीरो तो सात एक कम सात, सात नौ तिरसठ, ठीक है। अब इसका गुणा करने के बाद हमारा कितना आएगा पंद्रह अट्ठासी, आप लोग गुणा कर लीजिएगा पंद्रह अट्ठासी, ये इसका सही आंसर है। गुणा करने के बाद आएगा पंद्रह अट्ठासी मीटर, यानी ये जो पहिया है वो तीन सौ अस्सी चक्करों में पंद्रह सौ अस्सी सॉरी पंद्रह सौ अट्ठासी मीटर की दूरी तय करेगा, ठीक है। आगे हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तेरह, जो कि सरलीकरण का है, जो कि सरलीकरण का है, कह रहा कि ग्यारह दशमलव पाँच, ग्यारह दशमलव पाँच माइनस कोष्टक में पाँच प्लस जीरो दशमलव पाँच गुणे कोष्ट में नौ माइनस तीन गुणे दो, ये हमारा सरलीकरण देखा है तो इसे हमें सॉल्व करना है। तो पहले छोटे कोष्टक को सॉल्व किया जाता है, फिर बड़े कोष्टक को, फिर का को, फिर फिर भाग को, फिर गुणा को, फिर जोड़ जोड़ को, फिर घटाना को। तो पहले छोटे कोष्टक को सॉल्व करते हैं, तो तीन दूना छः, नौ में से छः घटाएंगे आ जाएगा तीन। अब तीन का गुणा पाँच में करेंगे, एक दशमलव पाँच में करेंगे तो एक दशमलव पाँच आ जाएगा, एक दशमलव पाँच आ जाएगा। अब इसको जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा छः दशमलव पाँच, ये आ गया छः दशमलव पाँच, ठीक है। तो ग्यारह दशमलव पाँच माइनस छः दशमलव पाँच, इसको घटाएंगे तो ये आ जाएगा पाँच, ठीक है। तो इसका सही आंसर आ गया पाँच, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न दे रखा है प्रश्न नंबर चौदह, कह रहा है कि ये नंबर दे रखा है आठ एक पाँच एक चार छः बी, कह रहा है कि ये नंबर अगर अट्ठासी से विभाज्य है, ये नंबर अट्ठासी से विभाज्य है, अट्ठासी से विभाज्य है तो B minus A, B minus A की वैल्यू हमें बतानी है, बी माइनस ए की वैल्यू हमें बतानी है, ठीक है। कह रहा है कि ये नंबर अट्ठासी से विभाज्य है, अट्ठासी से विभाज्य है, तो अट्ठासी से विभाज्य का मतलब ये नंबर ग्यारह गुणे आठ से भी कटना चाहिए, ये नंबर ग्यारह गुणे आठ से भी कटना चाहिए क्योंकि ये इनका गुणज है। तो ये नंबर ग्यारह और आठ से भी कटेंगे, ग्यारह और आठ से भी, सॉरी ग्यारह और आठ से भी कटेंगे, ये नंबर ग्यारह और आठ से भी कटेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बता दूँ कि आठ से जो काटने का नियम होता है, जो आठ से काटने का नियम होता है, कोई भी नंबर दे रखा है तो उसके तीन अंक, जो तीन अंक होते हैं, अगर वो आठ से कटेंगे तो वो नंबर पूरा पूरा आठ से कट जाएगा। तो तीन अंक है चार, छः और बी। अगर ये तीन अंक आठ से कटेंगे, आठ से पूरे पूरे कट जाएंगे तो ये नंबर आठ से कट जाएगा। तो देख रहे हैं आठ पाँच चालीस होता है, आठ पाँच चालीस, अब यहाँ पे छः बच गया। अब बी की जगह हम यहाँ पे क्या उतार दें, बी की जगह क्या रख दें कि ये नंबर पूरा पूरा कट जाए। तो बी की जगह हम देख रहे हैं अगर हम चार रख देते हैं चार, तो अट्ठा चौंसठ ये पूरा पूरा कट जाएगा और कोई नंबर ही नहीं है जो बी की जगह रखने से कट जाएगा। तो बी का मान आ गया हमारा चार, ठीक है। तो बी की जगह अगर चार रखेंगे तो ये नंबर पूरा पूरा आठ से कट जाएगा। तो बी का तो मान आ गया। अब यहाँ पे है ए, अब इसका मान हमें निकालना है। तो अब हम ग्यारह का रूल, ग्यारह का नियम लगा के इसको सॉल्व कर लेंगे। तो ग्यारह का एक नियम होता है कि एक अंक के बाद एक अंक लेके उसे जोड़ के फिर उस घटाने पे या तो जीरो आना चाहिए या तो ग्यारह से करना चाहिए। जैसे आठ फिर पाँच फिर एक अंक छोड़ के चार फिर एक अंक छोड़ के बी, तो आठ पाँच चार और बी, तो आठ पाँच तेरह, तेरह चार सत्रह और बी की वैल्यू है इक्कीस, तो इक्कीस, आठ पाँच तेरह, तेरह चार सत्रह और बी की वैल्यू कितनी दे रखी है चार, तो इन तीनों को जोड़ने के बाद इक्कीस माइनस फिर ये वाला जो बचे हैं A plus one plus six, A plus one plus six, A plus one plus six, तो छः एक सात और प्लस एक, सात माइनस सॉरी सात प्लस ए, सात प्लस ए। अब इसको घटाने के बाद या तो ग्यारह से कटना चाहिए या तो जीरो आ जाना चाहिए, या तो ग्यारह से कटना चाहिए या तो जीरो आ जाना चाहिए, ठीक है। तो देख रहे हैं इक्कीस है माइनस सात माइनस ए, तो यह हो गया चौदह माइनस ए, चौदह माइनस ए। अब इस ए की जगह हम क्या रखें, या तो ये ग्यारह से कट जाए या तो ये जीरो बन जाए। तो हम देख रहे हैं जीरो बनाने के लिए यहाँ पे चौदह रखना पड़ेगा, लेकिन चौदह तो रख नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे ए जो है केवल एक यूनिट का है, एक डिजिट का है, ना कि दो डिजिट का। तो यहाँ पे हम क्या रखेंगे तीन, अगर हम तीन रखते हैं तो ये ग्यारह हो जाएगा, अगर हम तीन रखते हैं, तीन रखते हैं तो ये ग्यारह हो जाएगा, जो कि ग्यारह से पूरा पूरा कट जाएगा। तो ए बराबर आ गया हमारा यहाँ पे तीन, ए बराबर आ गया तीन, ठीक है। तो ए बराबर आ गया तीन, बी बराबर आ गया हमारा चार। हमसे पूछा है B minus A, B minus A यानी चार माइनस तीन, ये आ गया एक। तो इसका सही आंसर हो गया एक, चार माइनस तीन एक, ठीक है। आगे हमारा प्रश्न है, प्रश्न नंबर पंद्रह है, अनुपात वाला है, कह रहा है ए बी सी डी, चार नंबर है ए बी सी डी, चार नंबर है ए बी सी डी के बीच क्रम से पाँच सात ग्यारह और पंद्रह। कह रहा है कि ये चारों ए बी सी डी ये पाँच सात और ग्यारह और पंद्रह के अनुपात में है, ठीक है। कह रहा है कि यदि सी को बी से चौबीस सौ अस्सी रुपये अधिक मिलता है, यदि सी को, यदि सी को बी से चौबीस सौ अस्सी रुपये अधिक मिलता है, चौबीस सौ अस्सी रुपये अधिक मिलता है, चौबीस सौ अस्सी रुपये अधिक मिलता है, तो बी और डी का अंतर बताना है। तो हम देख रहे हैं जो सी है उसको बी से कितना रुपये अधिक मिल रहा है, चार रुपये अधिक मिल रहा है, ग्यारह में से सात हटाएंगे तो चार रुपये अधिक मिल रहा है। सी को बी से चार रुपये अधिक मिल रहा है, लेकिन प्रश्न में कह रहा है कितना अधिक मिल रहा है, चौबीस सौ अस्सी, चौबीस सौ अस्सी रुपये, चौबीस सौ अस्सी रुपये, ना कि चार रुपये। तो इससे कितना गुना ज़्यादा है, तो चार छः चौबीस, चार दूना आठ, छः सौ बीस गुना ज़्यादा, तो इससे छः सौ बीस गुना ज़्यादा मिल रहा है, ठीक है।
आगे प्रश्न में कहा है कि बी और डी के, बी और डी के हिस्सा का अंतर, बी है हमारा सात और डी है हमारा पंद्रह, इनके अंतर पूछा है, यानी पंद्रह माइनस सात बराबर आगे आठ, तो आठ की वैल्यू पूछी है, तो ये भी इससे छः सौ बीस गुना ज़्यादा होगा, ये भी आठ नहीं होगा, ये भी इससे छः सौ बीस गुना ज़्यादा, आठ जीरो एक जीरो, आठ दूना सोलह के छः, आठ छः अड़तालीस, एक उनचास, ठीक है, चार हज़ार नौ सौ साठ, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर चार हज़ार नौ सौ साठ। तो I hope कि आपको समझ में आया, आया होगा। प्रश्न में दिया था कि सी को बी से चौबीस सौ अस्सी रुपये अधिक मिलता है, लेकिन हम देख रहे हैं सी को बी से चार रुपये चार यूनिट अधिक मिल रहा है, इसे कितना गुना ज़्यादा, तो इसे छः सौ बीस गुना ज़्यादा। पूछा था डी और बी का अंतर, तो डी और बी का अंतर कितना है, सात है, ये पंद्रह है, आठ है, तो आठ नहीं होगा, ये भी छः सौ बीस गुना ज़्यादा उनचास सौ साठ होगा, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया। आगे हमारा प्रश्न है पाइप और टंकी का, देख लेते हैं यहाँ पे। प्रश्न है कि एक पाइप एक टंकी को 140 घंटे में भरता है, परंतु टंकी के तली में छेद होने के कारण टंकी को भरने में 160 घंटे लगते हैं। कह रहा है मान लेते हैं एक पाइप ए है, एक पाइप ए है जो कि एक टंकी को 140 घंटे में भरता है, 140 घंटे में भरता है। कह रहा है कि टंकी में कि टली में एक छेद होने के कारण, एक छेद होने का मतलब ये है कि एक, एक खाली करने वाला नल लगा हुआ है, एक खाली करने वाला नल हुआ है। तो मान लेते हैं एक ए है, एक एक टंकी बी है, तो जब ये दोनों खुलते हैं तो 160 घंटे में भरते हैं, तो ये जो है वो खाली करने वाला है, खाली करने वाला है। तो जब एक छेद होता है तब टंकी 160 घंटे लगते हैं उसे भरने में। तो कह रहा है कि जो छेद है यानी कि जो बी है वो इसको पूरा कितने घंटे में खाली कर देगा। हम क्या करेंगे, चौदह और सोलह का क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे। जो हमको पता है इनका एलसीएम निकालेंगे तो चौदह एक सौ साठ, ये आगे जीरो जीरो कट गया, यहाँ पे जीरो आ गया, दो सात चौदह, दो छक्का बा, दो आठ सोलह, यहाँ से आ जाएगा दो आठ सात, सोलह सात एक सौ बारह, तो इनका एलसीएम आ जाएगा एक सौ बारह, एक सौ बारह, ठीक है, इनका एलसीएम आ गया एक सौ बारह। तो अगर ए हर घंटे एक सौ चालीस भर, सॉरी, अगर ए हर घंटे एक सौ चालीस भरता है तो ये कितने घंटे में भर देगा, तो ये इसे भर देगा चौदह सात एक सौ बारह, सात घंटे में। अगर ए और बी दोनों मिलकर इसे एक सौ सोलह घंटे में, सॉरी एक सौ साठ घंटे में भरते हैं तो ये कितने घंटे में भर देंगे, तो ये भर देंगे सोलह, चौदह आठ एक सौ बारह, ये आठ रहेगा और ये चौदह सात एक सौ बारह, ठीक है। तो ए जो है इसे आठ घंटे में भरेगा और ए और बी दोनों मिलकर इसे सात घंटे में भरेंगे। तो ध्यान रखना कि जो यहाँ पे बी है वो खाली करने वाला है, ये खाली करने वाला है, यानी कि ये छेद है, ये खाली करने वाला छेद है। तो देख रहे हैं ए जो है आठ आठ भर रहा है, ए जो है मान लेते हैं ये पाई टंकी है, इसमें ए जो है आठ पानी भर रहा है, लेकिन जब इसमें बी भी मिल जाता है तो केवल सात पानी भरता है, जब बी मिल जाता है तो केवल सात पानी भरता है, जब बी मिल जाता है तो केवल सात पानी भरता है। क्यों? क्योंकि बी जो है एक पा एक पानी एक लीटर पानी निकाल देता है, बी जो है एक लीटर पानी निकाल देता है। तो बी हर घंटे कितना लीटर पानी निकालता है, एक लीटर पानी, ठीक है। तो बी हर घंटे एक लीटर पानी निकालता है, बी हर घंटे एक लीटर पानी निकालता है, ठीक।
तो हमसे पूछा है कि टोटल हमारी जो टंकी है ग्यारह सौ बीस लीटर की है, ग्यारह सौ बीस लीटर की है। तो अगर इसे खाली करना होगा तो कितने घंटे में खाली करेगा? तो एक घंटे में एक लीटर खाली करता है तो ग्यारह सौ बीस घंटे लीटर को कितने घंटे में खाली करेगा? ग्यारह सौ बीस। तो आ गया हमारा ग्यारह सौ बीस। तो ये इसका सही आंसर है, ग्यारह सौ बीस घंटे लगेंगे इसे खाली करने में इस टंकी को, ठीक है। भाई एक चीज़ मुझे बहुत बुरा लग रहा है, डिस्टर्ब हो रहा हूँ कि पता नहीं मैं समझा पा रहा हूँ कि नहीं, और आज मुझे लग रहा है कि मैं कुछ सही नहीं बता रहा हूँ, सही चीज़ें नहीं बता पा रहा हूँ। तो आज के लिए माफ़ कर देना यार, मैं चीज़ों को सही से बता नहीं पा रहा हूँ क्यों मुझे ही ख़राब लग रहा है। आगे हमारा प्रश्न है, प्रश्न नंबर सत्रह है जो कि ग्राफ का है। तो आप लोगों ने कर लिया होगा, अगर नहीं करा है तो कोई बात नहीं, मैं करा देता हूँ। कह रहा है कि सात सौ विभिन्न पाठकों के विद्यार्थियों का प्रतिशत दे रखा है ग्राफ में। तो बीकॉम का पूछा है तो सबसे पहले हम निकालते हैं बीकॉम, तो सात सौ बीकॉम, तो टोटल जो नंबर दे रखा है सात सौ, और बीकॉम में कितने बच्चे हैं बीस परसेंट, तो हम सात सौ का सबसे पहले बीस परसेंट निकाल लेते हैं, तो यह आ जाएगा सात दूना चौदह, एक सौ चालीस। तो बीकॉम में टोटल एक सौ चालीस बच्चे हैं, क्योंकि बीकॉम के बारे में ही पूछा है। अब प्रश्न है कि बीकॉम में प्रवेश करने वाले लड़कों की संख्या, तो नीचे जो ग्राफ दे रखा है, नीचे जो बना के दे रखा है चार्ट, उसमें कह रहा है कि बीकॉम में बच्चे कितने हैं, पचहत्तर परसेंट। तो लड़के कितने हैं, लड़के जो है बीकॉम में, लड़के बीकॉम में पचहत्तर परसेंट है, पचहत्तर सॉरी पचहत्तर परसेंट है। तो लड़कियाँ कितनी हो जाएंगी, तो लड़कियाँ कितनी हो जाएंगी, तो लड़कियाँ हो जाएंगी पच्चीस परसेंट, तो लड़कियाँ हो जाएंगी हमारा पच्चीस परसेंट, ठीक है। तो लड़कियाँ हो जाएंगी, हो जाएंगी हमारा पच्चीस परसेंट। तो पूछा है कि बीकॉम में प्रवेश लेने वाले लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या के बीच में अंतर, तो देख रहे हैं लड़के पचास पचहत्तर हैं, लड़कियां पच्चीस, इनके बीच में कितना अंतर है, तो अंतर आ गया पचास परसेंट, अंतर आ गया पचास परसेंट। और टोटल बीकॉम में लड़के कितने हैं, एक सौ चालीस, तो एक सौ चालीस का पचास परसेंट निकाल लेंगे तो ये आ जाएगा, ये बटे में चल जाएगा, ये आ जाएगा जीरो जीरो कट गया, कट गया, चौदह पाँच सत्तर, ये आ गया सत्तर। तो यही अंतर पूछा था लड़के और लड़कियों में बीकॉम में, ठीक है। तो इसका आंसर है सत्तर, ऑप्शन नंबर जो भी हो, ऑप्शन नंबर मुझे दिख नहीं रहा, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है सत्तर, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अठारह, आसान है। कह रहा है कि एक ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर होती है तो चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर निवेश कोई राशि चार वर्ष में बढ़कर आठ हज़ार, पाँच वर्ष में बढ़कर चौरासी सौ हो जाती है। छः वर्ष के अंत में समान राशि पर प्राप्त धनराशि, कह रहा है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं कि हमारी जो राशि वो पी रुपये है, तो पी रुपये पे चार वर्ष के बाद, चार वर्ष के बाद, चार ईयर के बाद कोई राशि आठ हज़ार रुपये हो जाती है, आठ हज़ार रुपये हो जाती है। और उसके अगले साल यानी पाँचवें साल, पाँचवें साल ये चौरासी सौ हो जाती है, पाँचवें साल यानी चौरासी सौ हो जाती है, यानी यहाँ से पाँचवें साल ये चौरासी सौ हो जाती है, अगले साल यानी एक साल बाद ये चौरासी सौ हो जाती है, एक साल बाद चौरासी सौ हो जाती है। तो हम देख रहे हैं ये आठ है, आठ हज़ार है, यहाँ पे ये चौरासी सौ है। अगले साल ये चार सौ रुपये की वृद्धि हो जाती है, अगले साल चार सौ रुपये की वृद्धि हो जाती है। तो चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, जो अगले साल होता है वो ये जो चार साल वाला है ये पाँच साल के लिए मूलधन बन जाता है, ये पाँच साल के लिए मूलधन बन जाता है, ये पाँचवें साल के लिए मूलधन बन जाता है, पाँचवें साल के लिए मूलधन बन जाता है। कैसे मैं बताऊँ, जैसे मेरे पास सौ रुपये है और मेरा चक्रवृद्धि ब्याज दस रुपये है, ठीक है, दस रुपये है। तो पहले साल मैं क्या करूँगा, इस पर दस रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज लगेगा तो ये हो जाएगा एक सौ दस रुपये। पहले साल तो ये हो गया एक सौ दस रुपये। दूसरे साल क्या होगा, इस पर चक्रवृद्धि ब्याज लगेगा ना कि इस पर लगेगा। तो दूसरे साल जो हमारा चक्रवृद्धि ब्याज लगे हो जाएगा वो एक सौ दस पे दस परसेंट लगाएंगे, ठीक है, तो ग्यारह रुपये, यानी ये हो जाएगा एक सौ इक्कीस रुपये। तो दूसरे साल हमारा जो धन हो जाएगा वो एक सौ इक्कीस रुपये हो जाएगा। तो कभी भी चक्रवृद्धि ब्याज में ये जो चीज़ होता है, मतलब अगर ये दूसरे साल हमारा एक सौ इक्कीस रुपये है तो ये जो है दूसरे साल के लिए मूलधन हो जाता है, ये जो है दूसरे साल के लिए मूलधन हो जाता है, ठीक है। तो उसी तरह यहाँ पे ये जो आठ हज़ार है ये पाँचवें साल के लिए मूलधन हो गया। तो हम यहाँ से अपना दर निकाल लेते हैं, दर निकाल लेते हैं। तो आठ हज़ार रुपये पे चार सौ की चार सौ ब्याज मिल रहा है गुणे सौ, आठ हज़ार पे चार सौ रुपये ब्याज मिल रहा है गुणे सौ, तो एक दो तीन, एक दो तीन, आठ पाँच चालीस, तो यानी हमारा ब्याज आ गया पाँच परसेंट, ब्याज आ गया पाँच परसेंट, ब्याज आ गया हमारा पाँच परसेंट, यानी दर आ गया हमारा पाँच परसेंट, ठीक है, सॉरी दर आ गया हमारा पाँच परसेंट, ठीक। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा भाई। फिर प्रश्न में कहा है कि छः वर्ष के अंत में समान धनराशि पर मिश्र धन, तो छठवें वर्ष का पूछा है, यानी ये पाँच साल का है, छठवें वर्ष का पूछा है, तो छठवां वर्ष यहाँ पे एक साल बाद अगले साल, तो जो छठवां वर्ष अगर हम निकालेंगे यहाँ पे, सॉरी लाइट कट गई, मैं एक मिनट लाइट जला देता हूँ। तो लाइट कट गई, तो ये जो पूछा है छठवां साल, तो ये जो छठवां साल होगा, जो पाँचवां साल है वो छठवें साल के लिए मूलधन हो जाएगा। अब ये चौरासी सौ इसके लिए मूलधन हो जाएगा। अब ये जो पाँचवां साल है ये छठवें साल के लिए मूलधन हो जाएगा। तो मतलब चौरासी सौ पे चौरासी सौ का पाँच परसेंट निकालेंगे तो चौरासी सौ का चौरासी सौ का पाँच परसेंट निकालेंगे तो पाँच परसेंट कितना आएगा, पाँच चौके बीस के जीरो, पाँच आठ चालीस, दो बयालीस, ठीक है, चार सौ बीस आ गया। तो अब इस चौरासी सौ में चार सौ बीस जोड़ देंगे तो वही हमारा मिश्र धन हो जाएगा। चौरासी सौ में चार सौ बीस जोड़ देंगे तो वही हमारा मूलधन हो जाएगा। तो चार सौ बीस इसमें जोड़ दीजिए, ये आ गया जीरो, ये आ गया दो, ये आ गया आठ, ये आ गया आठ, यानी आठ हज़ार आठ सौ बीस छठवें साल पे हमारा मूल मिश्र धन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ गया आठ हज़ार आठ सौ बीस। तो करना कुछ नहीं था, ये चौथे साल का दे रखा था, ये पाँचवें साल का दे रखा था, तो हम देख रहे हैं चौथे साल आठ हज़ार है, पाँचवें साल आठ हज़ार चार सौ चौरासी हो जाता है, सॉरी आठ हज़ार चार सौ हो जाता है, यानी चार सौ की वृद्धि हो जाती है। तो ये हमारा पाँचवें साल के लिए मूलधन हो गया। तो आठ हज़ार पर चार सौ की वृद्धि, दर निकाल लिया, आ गया दर हमारा पाँच परसेंट। फिर छठवें साल का पूछा है तो पाँचवें साल का पाँच परसेंट आ गया चार सौ बीस, चार सौ बीस इसमें जोड़ देंगे, आ गया हमारा आठ हज़ार आठ सौ बीस, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो गया आठ हज़ार आठ सौ बीस, ऑप्शन नंबर डी। हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, बेहद आसान है। कह रहा कि एक परीक्षा में अनीता को एक इकतीस परसेंट अंक मिले और सोलह अंकों से अनुत्तीर्ण हो गई। सुनीता ने चालीस अंक प्राप्त किए और उसे आवश्यक उत्तीर्ण से पचास परसेंट अधिक अंक मिले। उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम आवश्यक अंक। कह रहा कि एक परीक्षा में अनीता को इकतीस परसेंट अंक मिले, एक कोई अनीता है जिसको इकतीस परसेंट अंक मिले, लेकिन फिर भी वो सोलह अंक से फेल हो गई, यानी अगर उसे सोलह नंबर और मिल जाते तो वो पास हो जाती। इकतीस परसेंट और सोलह नंबर मिल जाते तो वो पास हो जाती। कह रहा है कि अगर सुनीता को चालीस परसेंट अंक मिले, सुनीता को चालीस परसेंट नंबर मिले, चालीस परसेंट नंबर मिले और वो छप्पन नंबर अधिक ला गई, यानी चालीस परसेंट में छप्पन नंबर अधिक है उसका, तो अगर हम इसको छप्पन परसेंट घटा देंगे तो जो हमारा अधिक है वो हट जाएगा और जितना नंबर पास होने के लिए चाहिए उतना आ जाएगा। यानी सुनीता ने चालीस परसेंट अंक पाया तो जो पास होने का क्राइटेरिया है उसे छप्पन नंबर ज़्यादा ही ला दिया, तो ये दोनों तो बराबर हो गया ना। तो बस निकाल लेंगे हम यहाँ से, इसको इधर लेके जाएंगे, इसको इधर लेके जाएंगे, तो इकतीस को इधर लेके जाएंगे तो चालीस में से माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा नौ परसेंट। अब छप्पन को इधर लेके आएंगे, सोलह में जोड़ेंगे तो छः छः बारह के दो, पाँच एक छः आ गया बहत्तर, तो एक परसेंट की वैल्यू यहाँ से आ गई नौ आठ बहत्तर, आठ आ गई। सौ परसेंट की वैल्यू आ जाएगी हमारी आठ सौ, यानी जो हमारा पूरा पूर्णांक है वो आठ सौ का रहा होगा। प्रश्न में कह रहा है कि उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम आवश्यक अंक, उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम आवश्यक अंक, तो बस उत्तीर्ण होने के लिए यहाँ पे या तो यहाँ से निकाल लें या तो यहाँ से निकाल लें। तो पहले आठ सौ का इकतीस परसेंट निकालेंगे तो आठ सौ का इकतीस परसेंट बटे में सौ कट गया दो जीरो से, आठ एकम आठ, आठ एकम आठ, आठ तिरी के चौबीस, दो सौ अड़तालीस, आठ एकम आठ तिरी के चौबीस, तो इकतीस परसेंट तो आ गया दो सौ अड़तालीस। कह रहा कि सोलह नंबर और लेकर आती तो ये पास हो जाती, तो सोलह जोड़ देंगे तो आठ छः चौदह, चार एक पाँच एक छः, दो सौ चौंसठ, तो पास होने के लिए न्यूनतम अंक दो सौ चौंसठ होने चाहिए, ठीक है। तो इसका सही आंसर आ गया दो सौ चौंसठ। अगर दो सौ चौंसठ नंबर लाती ये अनीता तो वो पास हो जाती, ठीक है। इस बेहद आसान है। कह रहा कि एक साथ कार्य करते हुए ए, बी और सी किसी कार्य को तीन घंटे में समाप्त कर सकते हैं। ए अकेला आठ घंटे में, बी अकेला छः घंटे में, तो सी कितने घंटे में समाप्त करेगा? कह रहे कि ए, बी और सी ये तीन लोग हैं, किसी काम को कितने दिन में करते हैं? तीन घंटे में। कह रहा कि ए अकेला उस काम को आठ घंटे में, बी अकेला उस काम को कितने घंटे में? छः घंटे में, ठीक। तो हम सबसे पहले इनका एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम चौबीस आ जाएगा, चौबीस आ गया। तो अगर ए, बी और सी मिलकर ए किसी काम को तीन घंटे में करते हैं तो चौबीस काम को कितने दिन में करेंगे? आठ तीन आठ चौबीस। अगर ए अकेला इसे आठ घंटे में करता है तो एक दिन में कितना काम करेगा? तीन काम। अगर बी अकेला इसे, सॉरी, बी इसे चौबीस काम को छः घंटे में, अगर बी किसी काम को छः घंटे में करता है तो चौबीस काम को कितने दिन में करेगा? एक दिन में कितना काम करता है? छः चौको चौबीस। तो हम देख रहे हैं ए की वैल्यू आ गई तीन, बी की वैल्यू आ गई चार और ए प्लस बी की वैल्यू है आठ। ए की वैल्यू है तीन, बी की वैल्यू है चार और सी की वैल्यू हमें बताना है। तो यहाँ से सी की वैल्यू आ जाएगी वन, क्योंकि ये तीन और चार हो गए सात और ए बी सी की वैल्यू है आठ, तो सी बराबर आ गया वन। पूछा है जो, जो टोटल काम है उसे सी कितने दिन में करेगा? तो टोटल काम है चौबीस और सी करता है एक दिन में एक काम, बटे में एक बराबर आ गया चौबीस। तो सी टोटल काम को चौबीस दिन में करेगा, तो ये हमारा चौबीस घंटे में करेगा, तो ये हमारा सही आंसर है, ठीक है, चौबीस, ऑप्शन नंबर डी। तो I hope कि आपको मैं समझा पाया हूँ। तो वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो सभी को जय हिंद।